नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं आज बाजार में जो ये तेजी देखने को मिली है, इसका सबसे बड़ा कारण क्या था। सबसे बड़ा कारण था आज मार्केट बहुत ही ज्यादा ओवरसोल्ड हो गया था। एक्सपायरी थी आज, तो एक्सपायरी रिलेटेड मूव्स भी आए। और सेकंड थिंग, जो सबसे बड़ा कारण मुझे लग रहा था, मतलब जो लग रहा था वो था अमेरिका का बाजार, जो फ्राइडे एंड ट्यूसडे दोनों दिन गिरा आपके लिए और वेंसडे को भी नेगेटिव ही दिख रहा था। लेकिन at the end American market में एक शार्प रिबाउंड आया। और अगर आप डाउ जोन्स को ओपन करेंगे तो आपको दिखेगा अमेरिका का बाजार कल पूरे दिन के दौरान लाल निशान में था, लेकिन लास्ट के आधे घंटे में वहां पे बहुत ही शार्प मूव आया बड़े वॉल्यूम्स के साथ और डे हाई पे बंद हुआ अमेरिका का बाजार। डाउ जोन्स स्पेशली देखा जाए तो अगर मैं लोएस्ट पॉइंट से काउंट करूं तो 300 पॉइंट्स ऊपर बंद हुआ है कल। केवल हरे निशान की बात करूं तो 48 पॉइंट। नैस्डैक इंडेक्स जो अपने आप में चिंता का विषय बनता हुआ दिख रहा था, फ्राइडे भी टूटा, मंडे भी, ट्यूसडे भी टूटा, वेंसडे भी टूटा, वो आज सुबह NASDAQ futures तूफानी तेजी से भागते हुए दिख रहे थे, 2% से ज्यादा। तो फिर हमारे भारतीय बाजार में IT Stocks जो नैस्डैक के चलते गिर रहे थे, उन्होंने कहा ठीक है भाई, अब तो अच्छे संकेत आ गए, अब चलना चाहिए। और आप सभी को अच्छे से पता है कि निफ्टी में आईटी का वेटेज हाईएस्ट लेवल पे बैंकिंग एंड फाइनेंशियल स्टॉक्स के बाद। तो आज आईटी ने अपनी चाल दिखा दी, 2% आईटी इंडेक्स भागा है। और ऐसा नहीं है चलने के बाद मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, कल मैंने आप सभी के साथ IT Stocks में बाइंग की सजेशन दी थी। अभी आईटी की बात की जाए तो आईटी के बाद आ, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा 2% भागा है स्टॉक। इंडेक्स की पर्टिकुलरली बात करूं तो 38,130 के लेवल्स पे क्लोजिंग आई है आज, 1.94% की तेजी है, 724 पॉइंट भागा है। आईटी के 12 के 12 शेयर हरे निशान में बंद हुए हैं। एचसीएल टेक में तो 3% की तेजी दिखी, Infosys में 1.5% की थी, एलटीआई माइंट्री 1.25% ऊपर था, एलटीटीएस 1.5% ऊपर था, एम्फेसिस में भी 1.5% की तेजी थी, कोफोर्ज 1% ऊपर, परसिस्टेंट सिस्टम आधे परसेंट, टीसीएस 2.5% ऊपर था, टेक महिंद्रा 2.5% एंड विप्रो में पौने दो, ऑलमोस्ट दो परसेंट है, पौने दो, पौने दो नहीं है, ऑलमोस्ट दो। ऐसे में आप सभी के साथ कल टीसीएस एंड विप्रो में तो राय दी थी बाइंग की, जो बहुत अच्छा करते हुए दिखे हैं। आज मॉर्निंग में बी सॉफ्ट के स्टॉक पे डिस्कस किया था मैंने 810 रुपए के भाव पे, 822 रुपीस का हाई लगाया, जाते जाते 817.60 पे क्लोजिंग आई है। ये शेयर इतना प्यारा चार्ट पैटर्न बना के खड़ा है ना, ऐसा लग रहा है कि इसमें मतलब दोबारा लाइफ हाई लगने को तैयार है।
तो बी सॉफ्ट में अगेन आपसे कहूँगा अपने रडार पे रखें। स्टॉक में 795 का अभी लो लगा है, वही हमारा स्टॉप लॉस है। स्टॉक का तीन महीने, छह महीने, एक साल का चार्ट देखोगे तो हाइयर हाइज की फॉर्मेशन दिखेगी आपको, जहाँ पे इस तरीके के लो बीच में दो दो बार लगे हुए हैं। फॉर एग्जांपल मैं प्रीवियस लो की बात करूँ तो स्टॉक ने दिसंबर 22 को 740 का हाई लगाया, गिरकर 680 को 680 पे आया तीन जनवरी को, वहाँ से फिर जब रिकवरी आई तो स्टॉक ने हाई लगाया 860 का, फिर कंसोलिडेशन दिखाया एंड अभी गिरावट में स्टॉक ने लो लगाया 780 के समथिंग एंड वहीं से रिकवर हो रहा है। तो मेरे को लगता है अब ये शेयर दोबारा 860 का जो इसका लाइफ हाई है वो लगाने के लिए तैयार है। तो पहला स्टॉक बी सॉफ्ट आपको रडार पे रखना है। दूसरा IT के दिग्गज की बात करूं तो टीसीएस आप सभी को क्लियरली दिख रहा है कंटिन्यू मार्केट को लीड करने का काम कर रहा है। ये शेयर छोड़ना नहीं है, ये तो मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर ही चुका हूं। देखिए IT Stocks को लेकर ना व्यू क्रिस्टल क्लियर नहीं है किसी का भी, दो तरफा बातें करता है हर बंदा। एक वो बंदा है जो कह रहा है कि IT में अर्निंग्स लौटेगी आप खरीद लो, एक वो बंदा है कि IT में अर्निंग लौटेगी नहीं लौटेगी पता नहीं है, लेकिन शेयर रिएक्ट कर चुके हैं कि लौटेगी और नहीं लौटी तो वापस से वापस, वापस से बड़ी गिरावट आ सकती है। तो आपको ये डिसाइड करना है कि अर्निंग्स लौटेंगी या नहीं। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो छोटी छोटी क्वांटिटी में ब्लू चिप स्टॉक उठाओ। ब्लू चिप यानी कि Infosys हो गया, टीसीएस हो गया, आपका ब्लू चिप यानी कि टाटा एलेक्साई आ गया। तो इनमें आप निवेश करोगे तो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये रहेगा कि आज नहीं तो कल पैसा बन ही जाएगा। इस बार अर्निंग नहीं भी आई तो अगली बार तो आ ही जाएगी। ये आपका क्लियर व्यू होना चाहिए। तो बाजार में आज सबसे ज्यादा मार्केट को लीड करा है IT Stocks ने। अगर पर्टिकुलरली मैं निफ्टी इंडेक्स में जाऊं और आपके साथ डिस्कस करूं कि कहां से तेजी आ रही थी, तो 25 पॉइंट आ रहे थे टीसीएस से और 24 पॉइंट आ रहे थे Infosys से, जो लीडरशिप लेते हुए दिखे निफ्टी में। वहीं गिरावट का काम करता हुआ दिखा एक बार फिर HDFC bank, then Kotak Mahindra bank, then SBI, then IndusInd bank, यानी टॉप फाइव में फोर जो कंट्रीब्यूटर्स थे ना गिरावट के, वो बैंकिंग क्षेत्र से। अगर आप बैंक निफ्टी देखें तो ये भी कोई हरे निशान में बंद नहीं हुआ आज, सैंतालीस हजार के नीचे ही क्लोजिंग दी है इसने। तो अभी भी कुछ खास स्ट्रेंथ दिखाया नहीं है आज भी बैंक निफ्टी ने, लेकिन स्ट्रेंथ दिखाई आज मिड कैप ने, स्मॉल कैप ने, IT Stocks ने, निफ्टी ने, और बाजार दिन के दौरान उच्चतम स्तर पे बंद हुआ। आज फिर एक बार लाइफ हाई लगाया बाजार ने आपके लिए, चौथे दिन कंटिन्यू लाइफ हाई, यानी इस पूरे वीक अभी तक आपने दिन के दौरान एक बार लाइफ हाई जरूर देखा है। तो ये अभी के लिए मेरी तरफ से अपडेटेड वीडियो थी। बाकी आप IT stock पे फोकस करें और स्ट्रिक्टली काम करें, यानी कि अगर आपको कहीं भी डर लग रहा है तो ब्लू चिप में जाएं और डर नहीं लग रहा है तो स्टॉप लॉस के साथ काम करें। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.